मैच नंबर 40, जी हाँ, Afghanistan और West Indies का T20 World Cup का एक बहुत ही शानदार मैच और इस ग्रुप स्टेज का ये आखिरी मैच। Match Preview में मैं संजय बबलू आपके बीच इस वक्त इस मैच के अपडेट के साथ मौजूद है और क्या कुछ हो सकता है चेंजेस इस टीम में, क्योंकि दोनों टीमें सुपर एट के लिए क्वालिफाई कर चुकी हैं। तो आपको मैं बताना चाहूँगा, Afghanistan ने अब तक तीन मुकाबले खेले हैं और तीनों ही जीते हैं। वहीं West Indies ने भी तीन मैच खेले हैं और तीनों ही मुकाबले जीते हैं। तो मैं तीनों ही मैच जो जीते हैं Afghanistan में आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा, एक बड़े अंतर से जीता है। अगर आपको याद होगा, न्यूजीलैंड के खिलाफ उन्होंने तिरासी रनों की जीत हासिल की, युगांडा को उन्होंने पराजित किया और साथ ही साथ पीएनजी टीम को भी उन्होंने सात विकेट से पराजित किया था। इस तरीके से ये सफ़र Afghanistan का इस साल बहुत अच्छा जा रहा है। आप देखें तो लगातार उनके परफॉर्मेंस में परिवर्तन हो रहे हैं, बैटिंग अच्छी हो रही है, बॉलिंग भी अच्छी कमाल की कर रहे हैं। तो अब देखना है कि West Indies उनका सामना कैसे करते हैं। चलिए सबसे पहले मैं इस मैदान की बात कर लूं तो ये Daren Sammy cricket stadium West Indies. वैसे आप जानते हैं कि West Indies में बहुत सारे प्लेयर्स के नाम पे ही West Indies के Stadium रखे गए हैं, उनमें से Brian Lara, Sir Vivian Richards और Daren Sammy. तो ये मैच हालांकि इस Stadium में चार मैचेस होने हैं इस विकेट पर, लेकिन ये ग्रुप स्टेज का पहला मैच है, उसके बाद बाकी मैच वो सुपर एट के खेले जाएंगे। एवरेज टोटल की मैं बात करूं तो पहली इनिंग में 142 है और दूसरी इनिंग में 128 का एवरेज टोटल आता है। हाईएस्ट टोटल जो रहा है इस ग्राउंड पर वो 201 रहा है और लोवेस्ट टोटल जो रहा है वो बहत्तर रहा है। तो ये देखने वाली बात होगी कि इस मुकाबले में टॉस कितना अहम फैक्टर होता है, ये भी डिपेंड करता है कैप्टन के ऊपर। आइए दोनों टीमों के की फैक्टर्स, की प्लेयर्स, कौन से ऐसे प्लेयर्स जो अपना बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा कर सकते हैं। देखिए, अगर आप West Indies की बात करें तो उनकी बैटिंग में जॉनसन चार्ल्स, निकोलस पूरन बहुत ही अच्छी बैटिंग के लिए जाने जाते हैं। लेकिन आपको याद होगा न्यूजीलैंड के खिलाफ रदरफोर्ड ने जो छाछठ रन की पारी खेली थी अंडर प्रेशर सिचुएशन, दबाव में, वो मुझे लगता है इस T20 World Cup की एक बेहतरीन पारी है। स्कोर को वो लेके गए एक सौ उनचास पर और न्यूजीलैंड उस टारगेट को अचीव नहीं कर पाया। रसेल ने भी कुछ छोटी पारी खेली थी लेकिन उपयोगी पारी थी। बॉलिंग में भी कमाल कर रहे हैं वो और बैटिंग में उनका परफॉर्मेंस होना बाकी है। दूसरी तरफ Akeal Hosein इस टूर्नामेंट में एक बारी उन्होंने पाँच विकेट लिया है और साथ ही साथ लगातार अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं। मोती एक ऐसे स्पिन गेंदबाज हैं जो पिछला अगर आप उनका मैच देखें तो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस उन्होंने किया। Alzarri Joseph भी इस टूर्नामेंट में आठ विकेट लेकर West Indies की तरफ से बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। वहीं Afghanistan की बैटिंग और बॉलिंग पे नजर डाली जाए तो इस बार तो उनके सितारे बड़े ही बुलंदियों में नजर आ रहे हैं। इब्राहिम जादरान बैटिंग में कमाल कर रहे हैं, उमरजई और रहमानुल्लाह गुरबाज टॉप स्कोरर रहे हैं अभी तक इस T20 World Cup के। आप देखें तो पिछली तीन पारियों में एक सौ सड़सठ रन हैं उनके। और मेरा यह मानना है कि बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग में भी फजल हक का नाम ना लें तो फिर शायद ये बेईमानी होगी। जी हाँ, फजल हक फारूकी बेहतरीन बॉलिंग कर रहे हैं, बारह विकेट ले चुके हैं और उनकी गेंदबाजी ने कमाल दिखाया है। कैप्टन राशिद खान के साथ मोहम्मद नबी, नूर अहमद, ये तीन स्पिन गेंदबाजों की तिकड़ी ने भी कमाल का प्रदर्शन रहा। एक प्रेशर बनाते हैं और तीनों ही गेंदबाज वर्ल्ड क्लास के हैं। एक अच्छा बैटल देखने को मिलेगा। उम्मीद है कि दोनों टीमें अच्छा प्रदर्शन करके एक दूसरे के खिलाफ इस T20 World Cup में जब सुपर एट में जाएंगी। हालांकि ग्रुप दोनों का अलग है, Group 1 में है Afghanistan और Group 2 में है West Indies, लेकिन ये जीत के साथ सुपर एट में दोनों टीमें जाना चाहेंगी। Cricplex पर Match Preview के दौरान बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ और लगातार हम हाजिर होंगे सुपर एट के मैच के दौरान भी।